आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा दुखद घटना है और किस तरीके से इंसान के जो ज़िंदगी है वो उसके सामने से निकल जाती है और वो कुछ भी नहीं कर पाता। आपने गुनाह किया है, सज़ा मिलेगी, लेकिन तब आप क्या करेंगे जब आपने कुछ भी नहीं किया? आपको पता है आपने कुछ भी नहीं किया, उसके बावजूद आपको दुनिया गालियां दे रही है। हम vishnu tiwari की बात करेंगे, जो आपको, मुझे पता है तस्वीर थोड़ी सी ब्लर्ड है, लेकिन तस्वीर मुझे और कहीं मिली नहीं। ये जस्ट jail से निकलने के बाद की तस्वीर इनकी खींची गई थी। आप देख सकते हैं, मायूसी देख सकते हैं इनके चेहरे पे, क्योंकि इन्होंने 20 साल तक सजा काटी है उस गुनाह के लिए जो उन्होंने किया ही नहीं। जब आपको पता है कि मैंने कुछ नहीं किया, मुझे दुनिया गालियां क्यों दे रही है, इससे ज्यादा डिप्रेसिंग फीलिंग और कुछ भी नहीं हो सकती। देखिए, नो डाउट कि वुमेन एम्पावरमेंट होना चाहिए, हमको डेफिनेटली औरतों को सपोर्ट करना चाहिए। Crime against women is a बहुत, ये बहुत ही गंभीर सजा जो ये करता है, सख्त से सख्त सजा। मैंने बहुत ढेरों लेक्चर्स लिए इस पे, लेकिन ये बात भी सच है कि मर्द भी प्रताड़ित रहते हैं, बहुत ज्यादा प्रताड़ित रहते हैं और वो भी अब्यूज का शिकार रहते हैं। कई बार उनको झूठे केस में फंसा दिया जाता है। रोहतक सिस्टर का केस आपको मालूम ही है, जसलीन कौर का केस आपको मालूम है, बिना बात के उनको केस में फंसा दिया जाता है। हम लोगों के ऊपर बहुत जिम्मेदारियां हैं। हम लोग जब स्कूल में पढ़ते हैं तो बेटा तुमको अच्छे परसेंटेज लाने हैं, लगातार ये प्रेशराइज किया जाता है। उसके बाद जब ग्रेजुएट होते हैं तो ग्रेजुएशन में तुमको बहुत अच्छा करना है, चाहे जो हो जाए। फिर उसके बाद नौकरी अच्छी ढूंढनी है, सरकारी ढूंढो, वरना कुछ भी नहीं होने वाला। इधर उधर के ताने मिलते हैं कि अरे वो तो कुछ शर्मा जी का बेटा तो शर्मा जी का बेटा, क्या बात है, उनका बेटा तो इतना बढ़िया नहीं कि तुम क्या कर रहे हो। और उसके बाद फिर शादी हो जाती तो उसकी जिम्मेदारियां वहां पे कि बच्चों को तुमको तुम ही हो, तुम ही करता धरता हो, बहुत प्रेशर है। और उसके बाद जब मेंटल अब्यूज होता है तो हम किसको जाके अपना दुखड़ा रोए, क्योंकि हमारी कोई सुनने वाला है नहीं। तो मेरे ख्याल में यहां पे जो मैटर करता है वो है इंसान। इंसान कैसा है, इंसानियत सबसे ऊपर, वो चाहे आदमी हो चाहे औरत हो, इंसानियत सबसे ऊपर होनी चाहिए। मेरे फ्रेंड सर्कल में दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग हैं, they are actually mentally abused and in some case physically abused by a woman. ये सच्चाई है, आप टेस्टिमनी पढ़िएगा। नो डाउट कि औरतों को हमको सपोर्ट करना चाहिए, लेकिन तब आप क्या करेंगे जब एक औरत आपको झूठे केस में फंसा दे, उस पे भी हमको देखना चाहिए। अब इस केस में यही हुआ है, झूठे केस में, रेप के केस में 20 साल तक vishnu tiwari jail में रहे। इन्होंने ज्यादा कुछ बोला नहीं निकलते हुए, लेकिन जो इन्होंने बोला है वो आपको अंदर तक झकझोर के रख देगा। मैंने जब पढ़ा इनका स्टेटमेंट, मैं खुद भी शांत हो गया एक दो मिनट तक। देखते हैं क्या बोला इन्होंने और कोर्ट ने क्या बोला है।
यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं दोस्तों, आप जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, मुझे यहाँ पे आप फॉलो करें। और आज से मैं क्वेरीज आंसर करना शुरू कर दिया मैंने, कल से, एक महीने से नहीं कर रहा था। हिमाचल जा रहा हूँ मैं, अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं मार्च लास्ट में जाऊंगा तो बिल्कुल मिल सकते हैं। vishnu tiwari नाम है इनका। 20 साल ये इलाहाबाद, 20 साल ये सजा काट के आए हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इनको बोला कि इनकी कोई गलती नहीं है। Agra central jail Wednesday evening को इनको छोड़ा गया, आजाद हो गई है। जब इनको अरेस्ट किया गया था तो ये 23 साल के थे। यूपी में, यूपी के ललितपुर डिस्ट्रिक्ट के गांव के रहने वाले हैं। और अब ये जब बाहर आ रहे हैं तो 43 साल के, क्या आप विश्वास करेंगे? 2020 में इनको अरेस्ट किया, 2000 में इनको अरेस्ट किया था, 2021 में ये जेल से छूटे हैं। 20 साल निकल गए, द-, दो दशक निकल गए और इन्होंने अपनी जिंदगी जेल में बिता दी। उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? कोई नहीं, कोई भी नहीं जिम्मेदारी लेगा। गई तो गई जिंदगी। तिवारी जो हैं, इनको 16 सितंबर 2000 में अरेस्ट किया गया था। रेप के चार्जेस थे, atrocities under SC ST act. 3 साल बाद इनको ललितपुर कोर्ट ने, लोअर कोर्ट ने 10 साल की रिगोरस इंप्रिजनमेंट सजा सुनाई। फर्दर इनको एससी एसटी एक्ट में देखिए कितने सारी धाराएं लग रही हैं, उनको सजा पे सजा मिल रही है। लाइफ इंप्रिजनमेंट, उम्र कैद की इनको सजा सुना दी गई। और अभी ये सजा काट ही रहे थे, हुआ क्या था, इशू क्या है, एक औरत ने इनके ऊपर आरोप लगाया कि जब गांव में मैं जा रही थी अपने खेतों की तरफ तो इसने मुझे असॉल्ट किया। जब मैं खेतों की तरफ काम करने जा रही थी तो, तो इसने मुझे असॉल्ट किया, इसने मेरे साथ गलत काम किया। तो उसके बाद इनके ऊपर मुकदमा चला। अब देखिए कितनी दर्दनाक कहानी है कि, अ, जब इनके ऊपर मुकदमा चला, इन्होंने 2003 में अपील करने की कोशिश की इस केस के खिलाफ, कुछ हुआ नहीं। फिर उसके बाद दोस्तों क्या हुआ कि इनकी फैमिली में दो भाई हैं और पिताजी हैं, माताजी नहीं है। तो बहुत अटैच्ड थे ये, अपनी फैमिली से बहुत ज्यादा अटैच थे, ये सबसे बड़े थे। तो क्या हुआ कि इनके पिताजी से मिलने आया करते थे। जेल अथॉरिटीज कहती है बहुत अच्छे हैं ये vishnu tiwari, बड़े अच्छे हैं, इनके बड़े शांत है ये, और सबको साथ में लेके सबको खुश रखना। जेल, अ, व-, जो कैदी थे उनके लिए खाना भी बनाते थे। देखिए ये आपको पता ही ना कि जेल कैदियों के बिना नहीं चल सकता। <laughs> जेल स्टाफ बहुत कम होता है और कैदी ही एक तरीके से कैदियों को काम दिया जाता है, तो अगर कैदी कोऑपरेट ना करे तो जेल चल ही नहीं सकता। ये बड़े-बड़े सुपरिटेंडेंट, जो भी जेल सुपरिटेंडेंट है ना, वो सब बताते हैं। तो क्या हुआ कि अपने पिताजी से बहुत ज्यादा अटैच थे और पिताजी इस उम्मीद में कि मेरा बेटा एक दिन वापस आएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
अचानक एक दिन पिताजी मिलने आते थे, अचानक एक दिन पिताजी मिलने नहीं आए। vishnu tiwari ने सोचा क्या हो गया, मही-, दिन गुजर गए, महीने गुजर गए और तब पता चला कि इनके पिताजी का देहांत हो गया है। अपने बेटे के दुख में, क्योंकि सारी उम्मीदें छोड़ दी थी, अपने बेटे के दुख में इनके पिताजी का देहांत हो गया। पिताजी को चिता तक नहीं दे पाई है, अंतिम दर्शन नहीं हुए, फ्यूनरल अटेंड नहीं किया। उसके कुछ ही दिन बाद इनके भाई का देहांत हो गया, उसका भी फ्यूनरल अटेंड नहीं कर पाई है। जब सारी उम्मीदें खत्म हो गई तो देखिए जेल अथॉरिटीज ने अपील की है यहाँ पे, जेल अथॉरिटीज ने। इसका मतलब यह है कि जेल एक इनका परिवार था, एक परिवार तो जेल में बन ही जाता है ना। देखिए अब अगर आप अच्छे हैं तो आपके अच्छाई, चाणक्य ने बोला था ना कि आपकी अच्छाई जो है वो हर जगह फैलती है, तो ज-, अगर आप अच्छे हैं तो हर जगह आपकी अच्छाई फैलेगी, तो पूरी जेल इनके साथ हो गई। जेल अथॉरिटीज ने यहां पे अपील की हाई कोर्ट में, और फाइनली यहां पे जजेस ने यह फैसला सुनाया कि ये तो बेगुनाह है। जस्टिस कौशल जयेंद्र, अ, ठाकर, ठाकुर और, अ, गौतम चौधरी ने यह बोला, जो बेंच थी जजेस की, ये तो बेगुनाह है, इसने तो कुछ किया ही नहीं। तो अब जब vishnu tiwari को रिलीज किया गया है तो आगरा सेंट्रल जेल से बाहर आए वो, और उसके कोई उनको देखिए आए वो और कोई भी उनको रिसीव करने नहीं आया, क्योंकि कोई है ही नहीं घर में, तो सभी मर चुके हैं, खाली एक छोटा भाई है। अब आप देखिए ये जो स्टेटमेंट है इसने मुझे हिला के रख दिया। मैं इसलिए बोल रहा हूं ये क्योंकि ये स्टेटमेंट पूरी स्टोरी इनकी बयां कर देता है। इन, इतने ज्यादा डिप्रेस्ड है, इतने ज्यादा दुखी हैं कि 20 साल तो गए मेरे, अब मेरे पास कुछ बचा ही नहीं, मैं करूं तो क्या करूं कि मैं 20 साल तक जेल में रहा, अब मैं क्या करूं, मेरा पूरा शरीर टूट गया है और मेरी फैमिली भी, मेरे शरीर की तरह मेरी फैमिली भी टूट गई है। मेरे पास सिर्फ एक छोटा भाई है, मेरी शादी नहीं हुई है, मेरे हाथों को देखो, हर जगह आपको दाग दिखेंगे, घाव दिखेंगे। जेल किचन में मैंने दिन रात काम किया है और मुझे सिर्फ 600 रुपए मिले जब मैं बाहर गया, बस इतना ही है मेरे पास और कुछ भी नहीं है। क्या बोले तो अब कोर्ट ने क्या बोला है, जनवरी को, अ, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह ऑब्जर्व किया कि जो मेडिकल एविडेंस है वो कोई भी फोर्सेबल इंटरकोर्स दिखाते ही नहीं है। अगर हम, अ, जो घटना है उस हिसाब से जाएं कि इन्होंने गलत काम किया, उसके बाद फिर इनको ग्राउंड पे फेंका, तो कोई तो इंजुरीज होनी चाहिए थी, लेकिन इन महिला को तो कोई इंजुरी है ही नहीं। मेडिकल एविडेंस ये शो करता है, डॉक्टर ने जो दिखाया, डॉक्टर ने जो जांच की, उसमें कोई भी स्पर्म हमको मिला ही नहीं, फोर्सेबल सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं हुआ, कोई इंटरनल इंजुरीज नहीं थी। फैक्चुअल डेटा भी में, में भी कुछ कॉन्ट्रडिक्शंस हैं। तो क्रॉस एग्जामिनेशन, जो भी तीन विटनेस है, जब हमने उनको क्रॉस एग्जामिन किया तो हमको यही पता चला, ये सब चीजें देखिए, फैक्चुअल डेटा, मेडिकल एविडेंस और जो विटनेसेस को हमने क्रॉस एग्जामिन किया उससे यह पता चलता है कि कोई रेप नहीं हुआ था। फैक्ट्स और एविडेंस है जो भी, उससे हम बिल्कुल कन्विंस हो गए हैं कि अक्यूज्ड को बिना बात के कन्विक्ट किया गया। तो जो हमारा जजमेंट है, जो जजमेंट और जो ऑर्डर था उसको हम रिवर्स करते हैं और हम अक्यूज्ड को बाइज्जत बरी करते हैं। साथ ही साथ यहां पे स्टेट को भी, सेंटर को भी फटकार लगाई है कि आपने क्यों कम्यूट नहीं किया सेंटेंस, मतलब सजा, आपके पास ये ताकत है कि आप सजा को खत्म कर दें, आपने केस भी नहीं चलवाए। भाई देखो, यहां पे केस तो चलवाना चाहिए था ना। यहां पे कोर्ट ने बोला है कि क्या स्टेट ने एक बार भी नहीं सोचा कि वो केस चला दे या केस ओपन कर दे। Power for commutation of sentences and life imprisonment, ये स्टेट के पास ताकत है, लेकिन उसने ये सोचा ही नहीं कि इसको एक्सरसाइज करे। उसके बाद इनका जो केस है वो कभी कंसिडर नहीं किया, और जब कंसिडर किया जाता था तो कोई फायदा नहीं होता था। फैक्चुअल सिनेरियो ये बताता है कि जेल मैनुअल के हिसाब से गवर्नमेंट को इनका केस लेना चाहिए था, हर किसी को मौका मिलना चाहिए, हायर कोर्ट में जाना चाहिए था वो, लेकिन वो गया ही नहीं। तो केस इतना ज्यादा गंभीर नहीं था कि इसको दोबारा ओपन ना किया जाए या रिमिशन और कम्यूटेशन के लिए इसको ना लिया जाए, क्योंकि देखिए चौदह साल तो गए ना, चौदह साल का बीस साल तो गए आरोपी के, अब वो साल तो वापस आएंगे नहीं। तो भैया ऐसी कंडीशन, ऐसा, ऐसा कुछ किसी के साथ ना हो, हम तो यही अपील करेंगे, क्योंकि जब इंसान अपनी जिंदगी को अपने आंखों से जाता हुआ देखता है ना, उससे डिप्रेसिंग फीलिंग और उससे खराब फीलिंग कोई नहीं होती। तो ये कहानी थी, और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, साढ़े तेरह हजार सब्सक्राइबर हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.